राम राम साथियों, वेदांत एकेडमी और अंकुरण इंस्टीट्यूट में आप सभी का स्वागत है। हम लोग आज आपके सामने एक बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर हाजिर हुए हैं जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा आप लोगों को दी गई है। यहाँ पर कौन से युवा फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्या प्रोसेस होगा, वर्क क्या होगा, सैलरी क्या होगा, एज क्या होगा, कितना वैकेंसी है, सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला डिस्क्लोजर तो ये, जो वैकेंसी है वो अच्छी खासी है, 4000 से ऊपर है, तो आप लोग ध्यान से सुने, बहुत कम वैकेंसी नहीं है, अच्छी खासी वैकेंसी है। दूसरा, यदि आप दूसरे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे पटवारी है, आबकारी है, जेल है, फॉरेस्ट है, तो इन सभी में आपको मैथ रीजनिंग और सारे कंटेंट की आवश्यकता होती है, तो वो आप हमारे मोबाइल ऐप से फ्री में एक्सेस प्राप्त कर सकते हैं, वहां पर कोई भी चार्ज पेबल नहीं है। दूसरा, आपको यूट्यूब पर भी बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है और करवाया जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे अच्छी जानकारी सभी तक पहुंच सके। तो बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं हम अपनी जो इंफॉर्मेशन लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं उसके बारे में। जो नोटिफिकेशन आया है वो राज्य सरकार से आया है, युवा एमपी युवा इंटर्नशिप योजना। एमपी युवा इंटर्नशिप योजना के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, ये ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं इंटर्नशिप के लिए। इंटर्नशिप क्या होता है? इंटर्नशिप प्रोग्राम होता है जिसमें गवर्नमेंट जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग देती है, छह महीने की जनरली ट्रेनिंग देती है और उसके बाद उनको तैयार करती है कि वो अपने सेंटर्स अपने सेंटर्स स्थापित करें। अब अपने सेंटर कौन से हैं? जो सहज सेंटर्स हैं वो स्थापित करने के लिए मध्य प्रदेश की योजना योजनाओं को पहुंचाने के लिए, जन जन तक पहुंचाने के लिए जो मीडिएटर्स हैं वो सरकार तैयार करती है और उन मीडिएटर्स को यहां पर मित्र कहा जाता है, योजना मित्र कहा जाता है और उसके नाम से ये जो वेबसाइट है वो भी तैयार की गई है ई मित्र के नाम से। तो ई मित्र यहां पर तैयार किए जाएंगे, उसके लिए इंटर्नशिप योजना लाई गई है, मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना। ऑनलाइन इसके आवेदन होंगे और यही इसकी वेबसाइट है, यहां से आप आवेदन कर सकते हैं। क्या कहानी इसकी वो समझ लो। मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना ये है, इसमें चार हजार छह सौ पंचानवे इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो यहाँ अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया गया है, किस कैटेगरी के लिए क्या है, क्या कहानी है, वो अभी इसमें प्रोवाइड नहीं करवाया गया है। हाँ, इसमें आपको मुख्यमंत्री जन सेवा मित्र, जो ग्राउंड लेवल पर सेंटर्स तैयार किए जाते हैं उनके लिए यहां पर जनसेवा मित्र तैयार किए जाते हैं। इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के बाद वो आपको सेंटर्स खोलने को मिलेंगे। अब इसमें है क्या-क्या, आप आवेदन कब से कर सकते हैं? आप आज से मतलब 7 दिसंबर से आवेदन स्टार्ट होगा और ये चलेगा 25 दिसंबर, जहां तक है 25 दिसंबर के आसपास ये आवेदन चलेगा। अभी देख लेते हैं, सारी डेट्स नीचे दी गई हैं। हाँ, 21 दिसंबर। कुल पद कितने? चार हजार छह सौ पंचानवे पद के लिए आवेदन मांगा है। सैलरी जो इंटर्नशिप के ड्यूरेशन में आपको मिलेगी, और ये जो सेंटर्स होते हैं ये गांव-गांव होते हैं, तो जैसे कांस्टेबल को फोर्टीन थाउजेंड, चौदह हजार मिलते हैं, पंद्रह हजार मिलते हैं, यदि आपको आपके गांव में आठ हजार रुपए भी मिलते हैं तो ये एक अच्छी स्थिति मानी जा सकती है। जो सैलरी है वो एट थाउजेंड है। अंतिम तिथि है 21 दिसंबर। एज कितनी होनी चाहिए? 18 से 29 वर्ष तक की एज होनी चाहिए। यहां पर आपको M P dot G O V में ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। उद्देश्य क्या है इसका? विकास योजनाओं का कार्य अनुभव, जो डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं उनके लिए चेन की तरह ये मित्र काम करेंगे। अब यहां पर ये ट्वीट है जनसंपर्क विभाग मध्य प्रदेश का, उसने ट्वीट किया आज, मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना युवा विकास में मध्य प्रदेश सरकार की महत्वपूर्ण पहल, मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र बनने का सुनहरा अवसर। तो जनसेवा मित्र बनने के लिए ये योजना लाई गई है जिसमें 8000 आपको सैलरी मिलेगा। नेक्स्ट, युवा इंटर्नशिप योजना डिटेल्स, ये सारी डिटेल दी गई है। और हाँ, इसमें यदि कुछ छूट रहा है तो वो छूट रहा है कौन से आ, युवा फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ऐसे युवा जिन्होंने रिसेंट में, हाल ही में ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है 2 साल के अंदर, जिनका ग्रेजुएशन 2 साल के अंदर हुआ है वो यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। ये अमृत योजना की तरह कही जा सकती है आप लोगों के लिए जो हाल ही में ग्रेजुएट हुए हैं। और 15 विकास खंडों में बताया गया है, विकास खंड में 15 इंटर्न्स चुने जाएंगे, प्रत्येक विकास खंड में 15 इंटर्न रहेंगे, उस हिसाब से ये पूरा तैयार किया गया है। तो विकास खंड मतलब तहसील लेवल के आसपास ये काम करेगा, तो आपके लोकल में ही आपको जॉब मिल जाएगा और बहुत अच्छी योजना ये हम मानकर चल सकते हैं। फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा? फॉर्म आप ई मित्र खोलेंगे, अप्लाई ऑनलाइन करेंगे तो यहां से आप फॉर्म के लिए जा सकते हैं। जैसे यहां हम क्लिक करते हैं तो इसमें फॉर्म के लिए आपसे, हाँ, नीचे जाकर हम ये आवेदन ऑनलाइन, इस पर जाकर आवेदन ऑनलाइन पर हम क्लिक करेंगे।
सॉरी भर्ती और रोजगार, हाँ भर्ती और रोजगार पर हम क्लिक कर क्लिक करेंगे। भर्ती और रोजगार से हमें मिलेगा मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना और यहां अप्लाई ऑनलाइन पर हम क्लिक करेंगे तो ये आपको इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहां आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, यहां जानकारी पूरी डालकर आगे बढ़ के इसे कंप्लीट कर सकते हैं। ये था पूरा इंफॉर्मेशन। यदि फिर भी आपको लग रहा है कोई इंफॉर्मेशन मिस हो रहा है जो यहां अवेलेबल नहीं है, आपको लग रहा है आपको जानना है, तो आप कमेंट बॉक्स में डालें, हमारे पास इंफॉर्मेशन होगा तो आपको शेयर किया जाएगा, और नहीं भी होगा तब भी कोशिश की जाएगी उसको एक्सट्रैक्ट करके निकाल कर पूछ कर जहां से भी पॉसिबल है आपको वो उपलब्ध कराई जाए। तो उम्मीद है ये आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा और इसकी जानकारी आज से आप लोग बहुत खुश भी होंगे। तो अपने भविष्य को संवारें, जुड़े रहें, मिलते रहेंगे लगातार इसी तरह की खुशखबरियों के साथ में। फिलहाल के लिए धन्यवाद। राम राम सभी को।